हिमाजल पंजाज सीमा पर चिकनी बेहल बलोली सडक पर चिकनी पुल के पास लगा साइन बोर्ड पिछले लगबग 10 साल से जाडियों में पड़ा जंग खा रहा है लेकिन विभाग इसे स्थापित करने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखा रहा लगबग 10 साल पहले पुल निर्मान को लेकर इस साइन बोर्ड को यहां से हटाया गया था लेकिन लंबा अर्सा बीच जाने के बाद भी निर्मित ये साइन बोर्ड चिकनी खड में पड़ा है इस जगे पर साइन बोर्ड ना होने के कारण खास तोर पर मान नैना देवी मंदिर में जाने वाले श्रधालूओं को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है ये मुख्य सडक मसेवाल एनेच से शुरू होकर प्रसिद शक्ती पीट मान ना देवी मंदिर और बसी होते हुए भागडा डैम और बाबा बालकनात की नगरी शातलाई को जोड़ती है P.W.T. विवाग द्वारा पहल चिकना खड़ की सीमा पे एक बहुत बड़ा बोर्ड जो की इस सडक की आरपार लगा हुआ था जिसे लगवग दो तिन वर्षों से विवाग की लापरवाई के कारण खड़ के किनारे जाड़ियों में फैंका गया है जिसको केई वार मीडिया के माद्दम से भी और लोगों ने अपनी उसके बक्तब्या भी जारी किया कि इस बोर्ड को जो जिस पे बहुत ही शाइनिंग वाला बोर्ड है जो आज बिलकुल अपनी एक जाड़ियों के बीच में पड़ा हुआ है जिसे विवाग जो इतनी लापरवाही करता है कि उसको अपनी देश की प्रदेश की प्रोपर्टी जिस पे लाखों रप्या इन्वेस्ट हुआ ही मचल सरकार का विवाग का उसको इस तरह से इनुन नहीं फैंक रखा है इसा प्रतीत होता है कि इस विवाग के अधिकारी इस नींद में सोय हुए है और उन से यही आग रहा है कि इस बोर्ड को उचीज जगा पर पहुंचाया जाए या जहां इसको पहले उखाड़ा गया ता वहीं पर लगवा दिया जाए ताकि यह उस सड़क की शान बना रहे यह इतना बड़ा वोर्ड जिसमें लाकों रवें इन्वेस्ट की है इसकी इस तरह से बरबादी नहीं होनी चाहिए देश की परदेश की प्रोपर्टी है